Hello students, welcome back to my channel. आप सबके एग्जाम्स की तैयारी कैसी हो रही है? I am sure आप लोग बहुत मेहनत कर रहे हो और आप लोग पूरे डेडिकेशन और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ अपने एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो। बट क्या आपको पता है कि कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जो बच्चे करते हैं और वो नहीं करनी चाहिए? कुछ ऐसे मिस्टेक्स जो बच्चों को अवॉइड करनी चाहिए, स्पेशली एग्ज़ाम से एक दिन पहले और एग्ज़ाम के दिन। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे पांच टॉपिक्स पे जो बच्चों को टेक्निकली नहीं करने चाहिए। और जैसे ही आप ये पांच चीज़ें अवॉइड करना शुरू कर देंगे या इनके ऊपर से पूरा फोकस हटा करके अपनी स्टडीज़ पे, अपने आप पे फोकस करना शुरू कर दोगे, I am sure आपके एग्ज़ाम्स बहुत अच्छे जाएंगे और आपके मार्क्स भी बहुत अच्छे आएंगे। इन पांच मिस्टेक्स के साथ साथ मैं कुछ ऐसी इनसाइडर इन्फॉर्मेशन भी आपके साथ शेयर करूंगी जो बोर्ड्स के करेक्शन के समय टीचर्स जनरली प्रैक्टिस करती है। So without wasting any time further, let's get started. सबसे पहली मिस्टेक, बच्चे क्या करते हैं, अपने दोस्तों को फ़ोन करते हैं। हेलो, कितना हुआ, कितना पढ़ लिया, कितने घंटे से पढ़ रहा है, कितने घंटों से पढ़ रही है, ओ my God मुझे तो ये कुछ नहीं आता। ये चीज़ें करने से हम अपने आप को स्ट्रेस देते हैं, अपनी एंजाइटी लेवल्स बढ़ाते हैं और पैनिक क्रिएट करते हैं। It is best to avoid talking to your friends. अब ऐसा क्यों? क्योंकि आप और आपके फ्रेंड दो अलग आइडेंटिटीज़ हैं, अलग इंसान हैं, अलग सर्कमस्टांसेस हैं, अलग फैमिली बैकग्राउंड्स हैं। से फॉर एग्जाम्पल, एक बच्चा है जो क्लास में टॉपर है और एक बच्चा है जो एक मीडियोकर मार्क्स लाने वाला बच्चा है। तो इन दोनों के प्लानिंग में, इन दोनों की स्टडी टेक्निक्स में, इन दोनों की रिवीजन टेक्निक्स में ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा, बहुत अंतर होगा। कुछ बच्चे लिख करके पढ़ते हैं, कुछ चलते फिरते पढ़ते हैं, कुछ सोते समय पढ़ते हैं। ये चीज़ें भी इम्पैक्ट करती हैं। तो अगर हम एग्ज़ाम से एक दिन पहले अपने फ्रेंड्स को कॉल करके पूछते हैं कि वो क्या कर रहे हैं, कैसे पढ़ रहे हैं, कितनी चीज़ों को स्टडी किया है, तो ये चीज़ें आपको डेफिनेटली स्ट्रेस मोड में डाल देंगी। तो बेस्ट होगा कि आप अपने फ्रेंड्स के कॉल्स अवॉइड करो, आप अपने फ़ोन से भी दूर रहो। दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़, बहुत बच्चे देर रात तक पढ़ते हैं, सुबह फिर जल्दी उठ के पढ़ने लग जाते हैं। मैंने अपने एक पिछले वीडियो में भी ये बताया था कि आपको आपकी नाइट स्लीप के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कभी भी नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आपका माइंड वेल रेस्टेड नहीं है, उसे प्रॉपर रेस्ट नहीं मिला है, तो उस तरह की फोकस वो नहीं कर पाएगा जितनी की ज़रूरत होगी अगले दिन एग्ज़ाम लिखते समय। It will forget, Recalling will become difficult and moreover एक अजीब सा पैनिक मोड क्रिएट हो जाएगा, ऐसा लगने लगेगा ओ गॉड मैं सब भूल रहा हूँ या मैं सब भूल रही हूँ। तो वो चीज़ें क्यों हो रही है? क्योंकि हमने अपने दिमाग को प्रॉपर रेस्ट नहीं दिया, अपने ब्रेन एक्टिविटीज़ को रिपेयर मोड में जाने ही नहीं दिया। स्लीप टाइम में हमारा न्यूरोलॉजिकल एक्टिविटीज़, हमारे कॉग्निटिव एक्टिविटीज़ रिपेयर मोड में जाते हैं, फुल बॉडी रिपेयर मोड में जाती है। तो जब हम रात को वेल रेस्टेड नहीं होंगे, प्रॉपरली नहीं सोएंगे, तो ये सारी चीज़ें आपकी ओवरऑल प्रोडक्टिविटी जो एग्ज़ाम में ज़रूरी है उसको ख़राब कर देंगे। इसीलिए इट इज़ नेसेसरी कि आप एटलीस्ट एट आवर्स की स्लीप तो ज़रूर लो। Plan your time accordingly and ensure कि आप आठ घंटे की स्लीप तो डेफिनेटली ले रहे हो एग्ज़ाम से एक दिन पहले। तीसरी मिस्टेक, सुबह उठकर हम अपनी जो सिलेबस है उसकी रिविजन नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि रात में बहुत लेट सोए थे। तो अगर हम रात को टाइम पर सोएंगे तो सुबह टाइम से उठ सकेंगे और मॉर्निंग आवर्स में जो हम रिवीजन करते हैं वो रिवीजन हमारा दिमाग ज़्यादा टाइम तक याद रख पाता है। बहुत बच्चे क्या करते हैं, ज़्यादातर मैंने जो अपने सोलह साल के एक्सपीरियंस में देखा है, बच्चे सुबह उठ के नई नई चीज़ें पढ़ने लग जाते हैं जो उन्होंने पीछे छोड़ रखी थी, वही पढ़ना दोबारा शुरू कर देते हैं कि भाई चलो लास्ट मिनट एक इसको गो थ्रू कर ले, शायद कोई ऑब्जेक्टिव आ जाए, शायद कुछ आ जाए। Please don't do that. आपने जो भी पढ़ा है, जितना भी पढ़ा है, उसी को आप सुबह उठकर एक फास्ट रिविजन दे दो। पूरा सिलेबस ऊपर ऊपर से एक बार अच्छे से देख लो, सो that you know कि कोई एक आंसर अगर आ जाता है तो आपको पता है कि उस आंसर का स्ट्रक्चर क्या है, उसमें किस तरह के डेफिनेशंस जाने वाले हैं, किस तरह के डायग्राम्स उस आंसर में आने वाले हैं। उन डायग्राम्स के ऊपर एक थारो लुक लगा लो and be done with it. अब ये फास्ट रिविजन का फ़ायदा क्या है? इससे आपको याद रहेगा कि फ़ाइन मैंने ये ये सारी चीज़ें पढ़ी थी और जब एग्ज़ाम में उसी सेगमेंट से क्वेश्चंस आते हैं तो हमें याद रहेगा, रिकॉल करने में हमें आसानी होगी। प्लस मॉर्निंग में ब्रेन बहुत फ्रेश होता है, ब्रेन एक्टिविटी फास्ट होती है, तो उस समय आप जो भी एक्टिविटी करोगे, जो भी आप रीड करोगे, वो ब्रेन तुरंत से ग्रास्प कर लेगा एंड आपके लिए उसे रिकॉल करना आसान हो जाएगा वाइल राइटिंग द पेपर. चौथी बात, बहुत बच्चे घर से निकलते समय भी बुक लेके पढ़ रहे हैं, ट्रेन में जा रहे हैं या बस में जा रहे हैं या ऑटो में जा रहे हैं या अपनी कार में जा रहे हैं, उसमें भी पढ़ रहे हैं, एग्ज़ाम हॉल तक पहुंचने तक पढ़ रहे हैं, अपने बेंच पे बैठने के बाद भी पढ़ रहे हैं। तो प्लीज़ इस चीज़ को अवॉइड करो। ये लास्ट मिनट जो हम रीडिंग करते हैं वो आपके ब्रेन को सिर्फ मिक्सअप करती है, जम्बल अप करती है, कंफ्यूज करती है। It is seen and experienced personally कि जब हम लास्ट मिनट रिवीजन करते हैं, जो हमने पढ़ रखा है वो भी हम जम्बल अप हो जाते हैं, भूल जाते हैं एंड एग्ज़ाम में अगर उस सेगमेंट में से कोई क्वेश्चन आ जाए जो हमने लास्ट मिनट तक पढ़ा है, Our brain won't remember it, क्योंकि हम ऑलरेडी एक पैनिक मोड में होते हैं। We are already running towards the hall, figuring out कहाँ पे हमारी सीट है, हमारा हॉल टिकट कहाँ है, हमारे पेन पेंसिल्स सारी चीज़ें साथ में है नहीं है, पानी की बॉटल ली है कि नहीं ली है। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं हमारे दिमाग में उस समय, वो भी at the back of the mind चल रही होती है। तो उस समय जब हम पढ़ रहे हैं, रिवाइज़ कर रहे हैं, तो वो रिविज़न आपके दिमाग में कभी भी नहीं जाएगी। I think मैंने एक पीछे वाली वीडियो में भी बताया था, human brain is not capable of multitasking. तो आप एक ही काम पे फोकस करो, घर से एग्जामिनेशन हॉल तक जाने में, अपनी सीट ढूँढने में और सीट पर जाकर काम माइंड के साथ रिलैक्स होने में। थोड़ा सा प्राणायाम कर लो, ब्रीद इन ब्रीद आउट करो and try to cool your mind and relax yourself. That is going to help you figure out आपको क्या लिखना है और कैसे लिखना है। सो, कभी भी वार्निंग बेल बजने तक, जो फर्स्ट बेल बजती है कि भाई आप अपने क्लासेस में आ जाओ, अपनी सीट पे बैठ जाओ, उसके बजने तक कोई रिविजन करने की ज़रूरत नहीं, बिल्कुल भी अपनी बुक्स को नहीं देखना है उस समय। If possible don't carry your books also, सिर्फ अपना राइटिंग पैड ले जाओ, पेन पेंसिल्स जो भी आपकी स्टेशनरी है वो ले जाओ, पानी का बॉटल ले जाओ, चाहिए तो एक चॉकलेट साथ में ले जाओ, so that you keep your blood sugar levels in control. Fifth चीज़, सारे बच्चे ये गलतियाँ करते हैं, क्वेश्चन नहीं आ रहा आप उसे छोड़ देते हो। Do not ever leave any question unattempted. अगर आपको इकोनॉमिक्स थोड़ा भी आता है, आपने कुछ भी पढ़ रखा है, तो कोई ना कोई एक कॉमन चीज़, कोई कॉमन सी डेफिनेशन, कोई कॉमन सा मीनिंग उस क्वेश्चन से रिलेटेड वहाँ पर लिख करके ज़रूर आओ। Now this is your bonus tip. Boards की करेक्शन बहुत स्ट्रिक्ट नहीं होती, ठीक। बहुत सारे बच्चों को ये फोबिया होता है कि भाई बहुत स्ट्रिक्ट करेक्शन करेंगे, जानबूझ के हमें फेल करने की कोशिश करेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। बोर्ड्स में लिटरली बच्चों को पास करने की कोशिश करते हैं टीचर्स, ठीक। तो अगर आपने एक भी सेंटेंस ऐसा लिख दिया है उस पर्टिकुलर आंसर में जो आपको नहीं आता, बट उसमें कोई एक वर्ड ऐसा आ गया कीवर्ड जो टीचर के आंसर की में मेंशन्ड है, you get a half mark there easily, और half a mark makes a difference, right. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कोई भी आंसर ना छोड़ो, सारी चीज़ें लिख करके आओ, जितना आपको आता है वो अच्छे से लिखो और जो नहीं आता है keep it towards the end so that आपका इंप्रेशन ख़राब ना हो। And, um, try and figure out कि आपके हिसाब से वो पर्टिकुलर चीज़ क्या है, उस क्वेश्चन में क्या इसका मतलब बनता है। फॉर एग्जाम्पल जीडीपी का मतलब पूछा है, जीडीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? Gross domestic product. अगर हमारी थोड़ी सी भी इंग्लिश अच्छी है तो ग्रॉस का मतलब होता है टोटल, डोमेस्टिक मतलब कंट्री के अंदर वाली, प्रोडक्ट मतलब गुड्स एंड सर्विसेज। तो कंट्री के अंदर बनने वाले टोटल गुड्स एंड सर्विसेज का मतलब होता है जीडीपी। खत्म। अगर आप इतना भी लिख दो तो आपको हाफ मार्क्स उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के ज़रूर मिलेंगे। बट अगर आप खाली छोड़ के आते हो तो वहाँ पे टीचर किस चीज़ पे मार्क्स दे? अगर आप मान लो गई सी गई हालत में आप फेल हो रहे हो, तो उस ब्लैंक पेपर पे टीचर किस चीज़ पे मार्क दे? तो वहाँ पे आपको कुछ ना कुछ थोड़ा सा तो डेफिनेटली लिखना चाहिए। Never leave any question unattempted. अगर आपके पास कोई न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, please ensure you are writing the formula first और उसके बाद आप स्टेप बाय स्टेप उसको करके दिखाओ। और फॉर्मूला में भी आप शॉर्ट फॉर्म्स मत लिखो, जैसे फॉर एग्जांपल NFIA लिखते हैं, net factor income from abroad. So NFIA नहीं लिखना है, पूरा लिखना है, net factor income from abroad. GDP नहीं लिखना है, पूरा लिखना है, gross domestic product at market price और at factor cost. Write the full formula, then start solving it step by step. And if possible जो लास्ट का जो आंसर होता है, या तो उसके नीचे डबल लाइन डाल दो इंडिकेटिंग कि ये फाइनल आंसर है, या एक रफ सा बॉक्स बना दो इंडिकेटिंग कि ये फाइनल आंसर है। ठीक, तो इस तरह से आपकी प्रेजेंटेशन भी अच्छी लगती है एंड आपने टीचर को कोई भी स्कोप नहीं दिया है आपके मार्क्स काटने के लिए। एंड फाइनली कभी भी सेल्फ डाउट मत करना, बी एब्सोल्युटली कॉन्फिडेंट। आपने जो पढ़ा है, आपने जो भी रिविजन्स की हैं, वो आपको डेफिनेटली आएंगी and you will definitely rock your exams. Yeah, so study well, stay positive, stay confident and you're gonna nail it, my friend. I hope you like my videos. If you do, please like and subscribe to my channel and share my videos with your friends. I'll see you in another video. Bye now. Take care.